IPL 2022 Mega Auction की त्यारी जोरों पर है 12-13 फरवरी को बैंगलूरू में अमाम खिलाडियों पर जम कर बोली लगेगी सभी IPL प्रेमियों की नजरे इस बात पर हैं कि सबसे ज़्यादा बोली किस खिलाडी पर लगेगी पिछले IPL सीजन्स की बात करें तो किर्स मौरिस, पैट कमिंस, विराट खोली जैसे खिलाडी काफी महंगे बिके थे सबसे पहले IPL सीजन्स यानि साल 2008 में महिन सिंग दोनी को सबसे महंगा खिलाडी बताया गया था लेकिन IPL के इतिहास में एक खिलाडी ऐसा भी है जिसे IPL आक्शन में 8 करोड रुपे मिले और उसने सिर्फ एक मैच खिला जी हाँ, चौकिये नहीं, मैच के लिहाज से देखों तो यह IPL के इतिहास का सबसे महंगा खिलाडी रहा एक और विराट कोली, क्रिस मौरिस और महिन सिंग दोनी जैसे खिलाडियों को बेशक करोणों रुपे मिले लेकिन मैच भी 8 से लेकर 16 तक खिले लेकिन इस खिलाडी ने सिर्फ एक मैच खिला और रुपे लिए 8 करोड से ज्यादा अब आप सोच रहे होंगे ऐसा कौन सा खिलाडी है, तो आपको बताते हैं बात हो रही है मिश्टरी स्पीनर कहलाने वाले वरुण चक्रवर्ती की वरुण चक्रवर्ती सबसे पहले साल 2019 में IPL आॉक्शन में बिगे थे पहली ही बार में पंजाब किंग्स की टीम ने उनके उपर 8 करोड 40 लाख रुपे की बोली लगाई थी जो कि इस सीजन की सबसे महगी बोली थी साल 2019 के IPL में पंजाब किंग्स ने वरुण और राजिस्थान लॉयल्स ने जैदेव उनादकट को 8 करोड 40 लाख रुपे में खरीदा था कमाल की बात इस समय तक वरुण चक्रवर्ती की न तो IPL में ही कोई पहचान थी न इंटरनेशनल क्रिकेट खिला था ऐसे में इतनी बड़ी बोली से हर कोई सर्प्राइज था लेकिन उससे भी बड़ा सर्प्राइज मिला IPL शुरू होने के बाद IPL 2019 में वरुण चक्रवर्ती को पंजाब की टीम से सिर्फ एक मैच में खिलाया गया यह मैच केके आर यानी कोलकता नैट राइडर के खिलाफ था इस मैच में वरुण चक्रवर्ती ने 35 रन दिये और सिर्फ एक विकेट लिया इस मैच के बाद वरुण चक्रवर्ती की उंगली में चोट भी लग गई जिसके बाद वह अगले मैचों में खेल नहीं सके और पूरे सीजन में सिर्फ एक मैच खेला बता दें कि वरुण उसी केके आर में शामिल हो गए बाद में जिसके खिलाफ पहला आईपियल मैच खेला था इस बार भी केके आर ने वरुण चक्रवर्ती को रिटेन किया है इस बार यानि आईपियल 2022 के लिए वरुण चक्रवर्ती को आठ करोड दुपे में रिटेन किया गया है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही जल्द ही नई वीडियो लेकर आपके सामने फिराएंगे हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा एक कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और जाने से पहले सबसे जरूरी बात 12 और 13 फरवरी को मेगा आक्शन के समय आपके लिए हम ला रहे हैं विशेश प्रस्तुति